Hello and welcome to my kitchen. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही क्रिस्पी, चटपटी और मज़ेदार aaloo Fry chaat. बहुत ही आसान सी रेसिपी है और झटपट से बन जाती है। कोई भी कभी भी इसे बना सकता है। इसके INGREDIENTS भी आपको घर की किचन में ही मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं झटपट से बनने वाली ये चटपटी aaloo Fry chaat की रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आलू। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो उबले हुए आलू और इसे हमने बहुत ज़्यादा नहीं उबाला है, इसे हमें 60 टू 80 परसेंट तक ही उबालना है और इस तरह से पीसेस में काट लेना है। अब हम इसे Deep Fry करेंगे। आलू को सेलो फ्राई भी किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर Deep Fry हम करेंगे ताकि आलू जो है वो काफ़ी क्रिस्पी फ्राई हो। तो एक बार हम आलू को एक आलू डाल करके चेक कर लेंगे कि कितना गर्म है। हम बिल्कुल हमें जो ऑयल है, तेल है, इसे हमें बिल्कुल गर्म रखना है। जब तेल बिल्कुल हाई हीट हो तब हम आलू को फ्राई करेंगे। और ये देखिए मैंने बहुत ज़्यादा आलू नहीं डाला है, थोड़ा ही आलू डाला है ताकि जो आलू है वो अच्छे तरह से चारों तरफ से फ्राई हो सके और इसे पलटने में भी आसानी हो। तो ये Deep Fry करने के लिए दो बातें ध्यान में रखना है। एक तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए और दूसरा कि आलू बहुत ज़्यादा उबला हुआ नहीं होना चाहिए, हाफ कुक ही आलू रहना चाहिए। इससे आपके आलू जो है वो बिल्कुल अलग-अलग रहेंगे और क्रिस्पी होंगे और कढ़ाई में ये चिपकेंगे भी नहीं, बहुत ही आसानी से ये बिल्कुल क्रिस्पी फ्राई हो जाएंगे। और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये क्रिस्पी फ्राई हो रहा है। इसे पलटते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो ये हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे। तो इसे किसी टिश्यू पेपर पे निकालें ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो एब्जॉर्ब कर लेगा। तो यहाँ पर इसे मैंने फ्राई कर लिया है और बाकी के आलू भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसे मैंने दो बार में फ्राई किया है, तो इसे भी हम बिल्कुल क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी ये फ्राई हो चुके हैं। तो यहाँ पर आलू को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसे एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें हम नमक मसाले ऐड करेंगे। तो हम इसमें डालेंगे नमक, तो बिल्कुल टेस्ट के अनुसार आप इसमें नमक डाल दें। ये मैंने आधा छोटा चम्मच नमक डाल दिया है और ये काला नमक है, थोड़ा सा काला नमक भी डाल देंगे। और भुना जीरा पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा। और फिर हम इसमें डालेंगे मिर्ची। तो यहाँ पे थोड़ी सी मिर्च मैंने डाल दी है, लाल मिर्ची पाउडर। आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं अगर डालना चाहें तो। और ये चाट मसाला आधा छोटा चम्मच, तो बहुत ज़रूरी है चाट मसाला। चाट बना रहे हैं तो बिना चाट मसाला के तो बन ही नहीं सकता। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे ये चटनी। तो यहाँ पे मैंने लिया है धनिया और पुदीने की चटनी, हरी चटनी और खट्टी मीठी इमली की चटनी। तो यहाँ पे धनिया पुदीने की चटनी डाल देंगे एक चम्मच, या फिर जितना आपको पसंद हो।
तो इन चटनियों का वीडियो मैंने बना रखा है, तो आप मेरे चैनल पे आप इसकी वीडियो देख सकते हैं। तो ये मैंने इमली की खट्टी मीठी चटनी डाल दी है, बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट होता है। तो एक दो चम्मच इसे भी हम डाल देंगे और थोड़े से खट्टेपन के लिए हम यहाँ पे डालेंगे ये नींबू का रस। तो थोड़ा सा एक दो चम्मच हम डाल देंगे नींबू का रस और अब हम इसे मिक्स कर देंगे अच्छे से। फटाफट से मिक्स करना है और तुरंत ही इसे हमें सर्व करना है, क्योंकि अगर मिक्स करके आप ज़्यादा देर तक इसे हम रखेंगे तो आलू जो है वो सॉफ्ट हो जाएंगे। तो तुरंत अगर इसे आप सर्व करेंगे तो ये क्रिस्पी रहेंगे ऐसे ही। ये देखिए, अब हम इसे सर्व कर लेते हैं किसी भी प्लेट में। इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो इसके ऊपर से भी थोड़ा सा चटनी वगैरह आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं डाल दे रही हूँ ये मीठी चटनी। तो अगर आप दही पसंद करते हो तो इसमें थोड़ा सा दही भी डाल सकते हैं। तो ये प्याज डाल रही हूँ मैं, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और धनिया के पत्ते और ये अनार के दाने। तो चाट में अगर अनार के दाने डाल दे तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है उसका। और ये थोड़ी सी भुजिया सेव ऊपर से डाल देंगे। और ये देखिए हमारे जो aaloo Fry chaat है बिल्कुल रेडी है, झटपट से बन करके। देखा कितना आसान है इसे बनाना। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।